सो गाइस, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो फ्रंट की ओर हमारा जो लाइट बोर्ड रहता है वो हम बारह मॉडलर का यहाँ पे लगाए हैं। और इस साइड की अगर हम बात करें तो इधर हमारा सिक्स मॉडलर का बोर्ड लगा हुआ है। क्यों लगा हुआ है? क्योंकि इस साइड ही हमारा इस दीवार पे टीवी रहने वाला है। और इस साइड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बेड है, जैसा कि आप देख ही सकते हो। तो उसके लिए हमने यहाँ पे एट मॉडलर बोर्ड का इस्तेमाल किया हुआ है। आप सोच रहे हैं ये बहुत बड़ा है, बट ऐसा नहीं है, हम टू वे कनेक्शन का यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। इस फ़ैन को जो आप देख रहे हो इसको हम यहाँ से भी ऑपरेट करेंगे प्लस यहाँ से भी ऑपरेट करेंगे। तो उसके लिए किस तरीके से वायरिंग हमें करनी है वो इस वीडियो हमें हम जानने वाले हैं। तो ये जो आप सेपरेट वायर देख रहे हो इसमें हम टेपिंग किए हुए हैं। इन दोनों वायर को हमने एट मॉडलर बोर्ड तक पहुँचाया हुआ है फ़ैन के लिए। और ये दो वायर जो आप देख रहे हो ये भी टू वे कनेक्शन होगी, बट ये लाइट के लिए। तो आज हम लाइट के बारे में नहीं बात करेंगे, आज हम फ़ैन रेगुलेटर के साथ हम टू वे कनेक्शन किस तरीके से करेंगे वो हम इस वीडियो में जानेंगे। तो फ़ैन के लिए टू वे कनेक्शन करने के लिए किस तरीके से वायरिंग करेंगे वो जान लीजिए। देखिए यहाँ से लेके हमने इधर से होते हुए इधर से होते हुए इस बोर्ड तक हम दो वायर लेके आए हुए हैं, जो कि आपको बारह मॉडलर बोर्ड में दिखाए हैं, अभी यहाँ पे दिखाए हैं। जो ये जो वायर आप दो वायर देख रहे हो यहाँ पे, ये सेपरेट वायर जो आपको बताए हैं तब से बता रहे हैं। ये जो दोनों वायर है इन दोनों को हमने यहाँ तक पहुँचाया हुआ है इस बोर्ड में। वो दोनों वायर ये है, ठीक है। ये जो वायर है ये लाइट के लिए टू वे कनेक्शन है, बट इसके बारे में हम जैसे बताएं आपको नहीं बात बताएंगे। आज हम फैन के टू वे कनेक्शन के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो इन दोनों वायर को हमने वहाँ पे आपको दिखाया जो कि टेपिंग किए हुए थे, ठीक है। तो ये यहाँ तक सेपरेट आई हुई है और ये लगेगी फैन के टू वे कनेक्शन में। ये जो switch देख रहे हो ये लाइट का टू वे कनेक्शन होगी, ठीक है। और बट यहाँ पे हम फैन का बात करने वाले हैं तो रेगुलेटर के सामने वाला जो switch है इसमें हम आज कनेक्शन करेंगे। तो किस तरीके से कनेक्शन करेंगे रेगुलेटर के साथ two way two way switch का, वो हम इस वीडियो में सीखेंगे। तो रेगुलेटर के सामने वाला जो switch है उसको हम फैन के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो बिना बकवास किए हुए चलिए हम इसके कनेक्शन को जान लेते हैं। देखिए यहाँ पे टू वे कनेक्शन में जैसे कि आपको पता है तीन टर्मिनल्स आपको देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो two way switch के किनारे किनारे जो साइड साइड होती है टर्मिनल, उन दोनों में आपको इन दोनों वायर को जोड़ देनी है। जो आप बारह मॉडलर से एट मॉडलर तक लाए हो, इन दोनों वायर्स में से किसी को भी आप ऊपर नीचे जोड़ सकते हो। तो two way switch के साइड साइड में हम इन दोनों को जोड़ देंगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हो। इसको हम साइड साइड में जोड़ रहे हैं, इसको हम मतलब बीच वाले टर्मिनल को हम छोड़ देंगे इस two way switch के कनेक्शन में, ठीक है। तो जैसा कि हम आपको बताएं इन दोनों वायर को हम साइड साइड में जोड़ देंगे और बीच वाले टर्मिनल में हम कौन सा वायर जोड़ेंगे वो देखने वाली बात है। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। अगर आप फ़ैन के टू वे कनेक्शन के बारे में आप सीखना चाह रहे हो तो, तो यहाँ पे आपको क्लियर तरीके से समझाएंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाएंगे। देखिए ये जो वायर है ये फेस वाला वायर है, यानी कि इन्वर्टर वाला वायर है, जो कि हमने ऑलरेडी कनेक्शन करके रखा हुआ है। तो फेस वायर को हमें यहाँ पे कनेक्ट नहीं करनी है गाइस, ठीक है, क्योंकि इस जगह पे हमारा फैन से जो हमारा सिंगल वायर आता है ना switch में, तो वो वायर हमारा यहाँ पे आया हुआ है, ठीक है, क्योंकि इधर से हमारा फ़ैन सामने पड़ रहा था, तो इसी के चलते हमें यहाँ पे ही रेगुलेटर लगानी पड़ी। तो रेगुलेटर में आपको दो वायर मिल जाते हैं, तो उनमें से आपको एक वायर को ले लेनी है और इसको आपको कुछ इतनी से छील लेनी है, क्योंकि इसमें आपको लंबी छिलनी होगी क्योंकि इसको आपको डबल मोड़नी होगी। क्यों मोड़नी होगी? क्योंकि switch में क्या होती है कि थोड़ी गैप बच जाती है, हो सकता है आपका ये वायर निकल जाए, ठीक है। तो वैसे तो सभी switch में ऐसी प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलती, बट ऐसे अगर दो मतलब मोड़ के अगर आप इसको लगाते हो तो निकलने वाली कोई टेंशन नहीं रहेगी। तो इस तरीके से हमें फ़ैन के किसी भी मतलब रेगुलेटर के किसी भी एक वायर को हम यहाँ पे जोड़ देंगे। तो यहाँ पे एक वायर की तो काम हो चुकी है चूहे switch में। देखिए इस बोर्ड में हमारी फ़ैन की जो सिंगल वायर आती है, switch के थ्रू जो आउटपुट होती है फेस, वो वायर हमारा यहाँ पे पहुँचा हुआ है, जिसके कारण यहाँ पे हमें रेगुलेटर को लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो रेगुलेटर का एक वायर हमारा टू वे कनेक्शन के बीच वाले टर्मिनल में जुड़ गई। यहाँ से जो वायर आ रही है गाइज वो इधर से शॉर्टकट पड़ी है, जिसके कारण हम यहाँ पे इसका वायर लेके आए हुए हैं। ये वाली वायर है फ़ैन का, ठीक है। तो सिंगल वायर यहाँ पे आया हुआ है, न्यूट्रल तो हमने ऊपर में ही जोड़ लिया है। और ये जो सिंगल वायर आया हुआ है इस फ़ैन रेगुलेटर में जुड़ेगी। यही कन्फ्यूजन रहती है नए इलेक्ट्रिशियन बंदों को कि हम टू वे कनेक्शन सीख तो मतलब काफ़ी लोग सीख जाते हैं लाइट का, बट यहाँ पे रेगुलेटर की बात आती है तब वहाँ पे थोड़ी सी उनको कन्फ्यूजन हो जाती है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको कनेक्शन करनी है, इस तरीके से ये जो फ़ैन रेगुलेटर का एक वायर बच जा रहा है ना, उसमें आपको इसको जोड़ देनी है गाइस। काफ़ी सिंपल और आसान सा तरीका है, कोई झंझट वाली बात नहीं। देखिए जो रेगुलेटर का एक वायर बचा हुआ था उसको आपको यहाँ पे जोड़ देनी है, ठीक है। तो इस तरीके से कनेक्शन हमारा कंप्लीट होता है। तो यहाँ का तो हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है, इसको हम टैपिंग कर देंगे अच्छी तरीके से। यहाँ पे किस तरीके से हम कनेक्शन किया आई होप आप समझ पाए होंगे। तो यहाँ पे जो एट मॉडलर का बोर्ड का कनेक्शन है वो हमारा टू way switch का, जहाँ देख सकते हो यहाँ पे साइड साइड में हमने जो सेपरेट वायर बारह मॉडलर से एट मॉडलर तक लाए थे उन दोनों को हमने two way switch के साइड साइड में जोड़ दिए हैं और रेगुलेटर का एक वायर को हमने टू वे switch के मतलब बीच वाले टर्मिनल में जोड़ दिए हैं और एक फ़ैन का जो सिंगल वायर आया हुआ है उसमें जोड़ दिए हैं, ठीक है। अब हम आ चुके हैं बारह मॉडलर में, जो कि यहाँ से फ़ैन ऑपरेट होगी, प्लस यहाँ से लाइट का भी टू वे कनेक्शन किया गया है। तो लाइट का हम बात नहीं करेंगे आज, हम फ़ैन का जैसे कि आपको बताएं तो फ़ैन के लिए ये वायर सेपरेट गई हुई थी आठ मॉडलर में, जो कि आपको कनेक्शन करके बताएं। तो ये वाली वायर है फ़ैन की टू वे कनेक्शन से आई हुई, यानी two way switch से आई हुई। तो चलिए टैप को खोल लेते हैं, उसके बाद आपको कनेक्शन करके बता दें। जैसा कि आप देख सकते हो इसको हमने अलग-अलग कर लिया है और ये दोनों वायर फ़ैन रेगुलेटर के टू way switch से आ रही है और इस switch से हम ये वाली जो लाइट के लिए है, देखिए इसमें कनेक्शन हो चुकी है टू वे कनेक्शन, इसमें हम बात नहीं करेंगे। देखिए बगल वाली जो two way switch है उससे हम फ़ैन को ऑपरेट करेंगे। फर्स्ट वाली switch को ही हम फ़ैन में रखेंगे। तो ये वाली switch हमारी फ़ैन के लिए है, two way switch, ठीक है। तो ये जो दो वायर आप देख रहे हो इसको हम किसी भी तरह जोड़ सकते हैं, मतलब ऊपर नीचे ही जोड़ सकते हैं, बीच वाले टर्मिनल में हम नहीं जोड़ सकते। उस वाले बीच वाले टर्मिनल में तो हमने रेगुलेटर को जोड़ा था। ये वाली जो वायर देख रहे हो आप, ये वाली फेस वाली वायर है, ठीक है। तो इसको हमने मतलब जो हमारा कॉमन होता है, ये two way switch का जो कॉमन होता है, बीच वाला टर्मिनल हमारा कॉमन होता है, तो इसमें हमने फेस को दे दिया है, ठीक है। तो two way switch के बीच वाले टर्मिनल में इसमें हमने फेस को दे दिया है और साइड साइड हमारा खुला है। तो साइड साइड हमारा जो बचा हुआ है दो टर्मिनल, उन दोनों टर्मिनल में हमें इन दोनों वायर को, सेपरेट वायर को जोड़ देनी है गाइस। काफ़ी आसान है गाइस, कोई कोई झंझट वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से इन दोनों वायर को भी हम इस two way switch के साइड साइड टर्मिनल में जोड़ देंगे। तो इस तरीके से आप फ़ैन के लिए टू वे कनेक्शन कर सकते हो, कोई ज़्यादा झंझट वाली बात नहीं है। तो चलिए जैसे हम आपको बताएं उसी तरीके से हम इसमें साइड साइड में इन दोनों वायर को जोड़ देते हैं। तो इसको भी आप ऊपर नीचे किसी भी तरह जोड़ सकते हो, बट यहाँ पे हमने मार्किंग किया हुआ है, ऊपर वाले को ऊपर की ओर ही, नीचे वाले को नीचे की ओर ही हमने जोड़ा हुआ है। आप ऊपर नीचे कहीं भी जोड़ सकते हो, सेम वर्क करेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो चलिए इसको हम साइड साइड में जोड़ दिए और ध्यान रहे इस वाले switch में हमें बीच वाले टर्मिनल में फेस देनी है ताकि यहाँ से वहाँ तक फेस ट्रांसफ़र हो सके। सो फाइनली गाइस हमारा काम कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आपको हम दिखाना चाहेंगे इस तरीके से हमारा वायरिंग हुआ है और यहाँ पे लाइट हमारा जल चुका है और काफ़ी अंधेरा भी हो चुका है, शाम हो चुकी है। तो इस तरीके से यहाँ पे काम हुई है और आपको ऑपरेट करके दिखाएंगे कि किस तरीके से यहाँ पे काम कर रही है फ़िलहाल। तो चलिए ट्यूबलाइट को भी हम जला देते हैं और यहाँ से चलिए वो जला दो तो ट्यूबलाइट को यहाँ पे, वो बगल वाली switch, इधर इधर वाली, इधर वाली, इधर वाली, इधर वाली, सेकंड वाली, इधर से सेकंड वाली, वो नहीं उसके बगल, हाँ उसको जला। सो हमारा ट्यूबलाइट भी जल चुका है, यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे रोशनी अच्छी खासी आ रही है। यहाँ पे आपको दिखाना चाहेंगे, ये देखिए यहाँ पे फ़ैन रेगुलेटर के बगल वाली जो switch है वो फ़ैन के लिए है, ठीक है। तो चलिए उसको हम switch को हम उनको ऑपरेट करने के लिए बोलते हैं, ऑन करने के लिए। तो रेगुलेटर के बगल वाले को ऑन करो, बगल इधर वाला, इधर वाला, इधर वाला, एकदम फर्स्ट वाला रेगुलेटर का बगल वाला, रेगुलेटर का बगल, इसको। तो इसको जैसे ही ऑन किया, देखिए फ़ैन हमारा चलने लग गया है। तो वहाँ से हमारा ऑन हो रहा है। अब हम यहाँ से बारह मॉडलर से इसको हम ऑफ़ करके देखेंगे क्या ये वर्क कर रही है कि नहीं। तो यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हो बारह मॉडलर से ये वाली switch को हम फ़ैन के लिए इस्तेमाल किए हुए थे, तो इसको हम प्रेस करते हैं। चलिए देखते हैं बंद होता है कि नहीं। तो यहाँ पे जैसे ही हम प्रेस किए इसको, यहाँ पे थोड़ा सा झटका आवाज़ आई, बट आपको सुनाई नहीं देगी। यहाँ पे हम थोड़ा म्यूट कर दिए हैं वीडियो का साउंड और यहाँ पे देखिए ये रुक चुकी है, धीरे धीरे ये रुक जाएगी।
यहाँ पे थोड़ी स्पीड से ही यहाँ पे चल रही थी, जिसके कारण थोड़ा रुकने में प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ से भी ऑपरेट हो रही है गाइस, हमारा सक्सेसफुल हो चुका है कनेक्शन। अब देखिए इसको ऑन किए तो यहाँ पे देखिए ये फुल रनिंग में अभी पकड़ ली है, देखिए स्पीड पकड़ ली है। तो अब हम वहाँ से भी इसको ऑफ करके देखेंगे कि क्या ये प्रॉपर वर्क करें कि नहीं। तो देखिए इसको प्रेस करो, प्रेस कर दिया, देखिए ये धीरे धीरे रुक जाएगी अब, ठीक है, ये धीरे धीरे रुकने लगी है। अब स्पीड से ही अंदाज़ा लगा सकते हो पहले किस तरीके से थी और अभी किस तरीके से ये रुक रही है। वैसे तो पता नहीं चल रही है इसकी स्पीड। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है।